सक्षम नीज इंडिया की खबर का बड़ा असर अधिकारियों के आदेश के बाप जूद भी गाउं को नहीं किया गया था सैनेटाइज इस खबर को सक्षम नीज इंडिया ने दिखाया था प्रात्मिक्ता से सिन पहले ही उपदिला अधिकारी ने राजधानी लखनव के मोहनलाल गंचे से सैन्डि गाउं को सैनेटाइज करने का आदेश हिया था किन्ट उनके आदेशों को करमचारियों ने हवा में तक्षम नीज इंडिया ने खबर का संग्यान लेते हुए इस खबर को प्रमुक्ता सब्सक्राइज करने वाले अधिकारियों को धन्यवाद देता हूं और उसके साथ-साथ हमारे यहां जो जो खबर निकली थी कि से सिंडि गाउं में सिनेटाइजिसन नहीं हुआ है इस खबर का भी असर है कि तुरित कारवाई शुरू हो गई है इसके पीछे इसका जिसका सब्सक्राइज सब्सक्राइज नहीं करा गया अभी तक तो नहीं कराया गया था पहले लेकिन आप अब जो है सच्छम लोगों के अनुरौत पे कहा गया अधिकारियों से उसके भास यह छड़काओ उनू कराया गया मतलब पुराणा जैसे बीमारी से बचा अब आप पुरूंञोंगी महा गातक बीमारियों से यह खापी कापी लोगों के कहने से गवों के प्रतिष्टे प्रतिश्टे प्रतिश्टे क्यों कहने से यहां पे छड़काओ हो रहा है करवाया जा रहा है सच्चम न्यूज चैनल की खबर का एक तरफ बड़ा असर होते हुए दिखा है जसा कि आपको कल हमने दिखाया था कि मोहलाल गंज के सेंडी गवों में जब से कुरोना जैसी वीशड महामारी की सुरुवात हुई तब से एक भी बार सैनिटाइज नहीं कराए गया लेकिन सच्चम न्यूज चैनल में खबर चलने के बाद उपजिला अधिकारी मोहलाल गंज के आदेश का पालन करते हुए वीडियो मोहलाल गंज ने आज सैनिटाइजर कराने की जहमात उठाई है अब देखने वाली बात यह हो कि जब तक कुरोना जैसी भीषण महामारी होती है या रही है तब तक कितने बार सैनिटाइज कराते हैं और गाओं को रोख से मुक्त करने की एक कवायत करते हैं लखनाओ से सक्चम न्यूज के लिए रोहे दिख्षिप आप देख रहे हैं सक्चम न्यूज इंडिया सबसे पहले सबसे तिज